गुर्विनिंग फिनेंस, मैं फैयाद रजबी, स्वाद करता हूँ अपने चैनल मैं सड्डा में आईए सर आज मैं आपके लिए एक नए टॉपिक लेकर आया हूँ, कमपाउंड इंट्रेस्ट अभी तक आपने हमारा टॉपिक पढ़ा था, सिंपल इंट्रेस्ट, साधरर ब्यास के बारे में बाते की थी तो मैंने आपको साधरर ब्यास के बारे में बताया होगा, कि कैसे कैसे कोशन बनेंगे, कैसे कैसे कोशन नहीं बनेंगे आपने देखा था simple interest साधरर ब्याज मतलब जर्मिन ने कह था अगर 100 रुपए पे अगर हम निकालेंगे तो principle 100 रुपए है तो कयामत की रात तक 100 रुपए ही रहेगा कभी भी change नहीं होगा हर साल का ब्याज भी same रहेगा किसमें simple interest में लेकिन अब पढ़ रहे हैं compound interest compound interest का मतलब होता है चक्रवर्दी ब्याज ब्याज पर भी ब्याज जहां पर आपको ब्याज पर भी ब्याज लगे उसको हम क्या बोलेंगे compound interest बाते के लिए यहां तक बाते के लिए होंगे आपको तो सर एक बार देखेंगे कि चक्रवर्दी ब्याज होता क्या है मैं आपको समझाता हूँ for example माल लेजिए सर माल लेजिए कि मैंने आपको 100 रुपे उधार दिये 100 रुपे उधार दिये 10% बारशिक ब्याज की दर पर उधार दिये तो बोलेंगे 110 किते हो जाएंगे 110 लेकिन सर अगर फीशे पढ़ा था मने 700 ब्याज तो अगली साल भी ब्याज 100 पर ही लगता था लेकिन यहां पढ़ लेए compound interest का मतलब होता है ब्याज पर भी ब्याज क्या बोलते हैं सर ब्याज पर भी ब्याज मतलब अगले साल जो लगेगा वो किस पर लगेगा 110 रुपे पर तो इसका 10% तो 110 का 10% कितना हो जाएगा 11 तो यह कितना हो जाएगा 121 कितना हो जाएगा 121 मतलब पहले साल का ब्याज 10 अगले साल का ब्याज कितना 11 यह सर लो मतलब हर साल का ब्याज भी चेंज होता रहेगा और देखे आपने ए पैसा हमने उधर दिया वो principal और ये क्या हो गया? amount. लेकिन आने बाले साल के लिए ये क्या हो जाएगा? principal हो जाएगा. क्या हो जाएगा? क्योंकि ब्याज पर भी ब्याज लगता है. जिस पर interest calculate होता है. that is called principal. तो सर ये क्या कहलाएगा? principal. तो sir ये क्या हो जाएगा amount लेकिन फिर आने वाले time के लिए क्या कहलाएगा ये principle और फिर वो क्या कहलाएगा amount yes or not बाते clear हैं आईए sir यहाँ पर मैं आपको एक और logic बताता हूँ एक और important बाता हूँ sir मैं आपको sir देखो यहाँ से यहां TAK TIME कितना साल है तो देखो यहाँ से यहाँ TAK TIME कितना साल है तो बोलेंगे एक साल है पहले मैं आपको compound rejected के सारी property बता देता हूँ आपको एक साल टाए में तो देखो यह 100 रुपए एक साल में कितने हो गए 110 यहां देखेंगे 110 रुपए एक साल में कितने हो गए 121 इसको अगर हम ratio निकाल लें 10 is to 11 इनका ratio निकाल लें तो 10 is to 11 अरे वाओ आपको एक बात पता लगी क्या पता लगी अगर timing same है अगर timing same है तो principle और amount का ratio भी कैसा रहेगा same रहेगा कैसा रहेगा same रहेगा अब मैं आने वाली वीडियो में आने वाले questions में मैं आपको एक question कराऊंगा कि कोई भी amount है वो compound interest की दर से 4 साल में 4500 8 साल में 750 हो जाता है principle क्या होगा rate of interest क्या होगा तो बहाँ आप इसी method को लगाएंगे और question को तोड़ देंगे same रहेगा yes or no और आपको एक बात पता और लगेगी कि sir ब्याज पर भी ब्याज रगता है मतलब हर एक साल ब्याज अलग-अलग आएगा कितना आएगा अलग-अलग आएगा yes or no मतलब यह successive होता है क्या होता है successive आईए चलते हैं question की तरफ आईए sir मैं आपको compound interest की बारे में कुछ और बाते बताता हूँ generally sir आप जहां पढ़ते होंगे online, offline जैसे पढ़ते होंगे आप लोग तो teacher कहता होगा कि compound interest का formula होता है उस formula को लगाईए सारे-सारे question तूड जाएंगे आपको क्या बताएगा वो आपको बताएगा a is equal to p one plus r upon hundred की power n या आपको t बताएगा कहेगा p principle है r rate है n number of year से a amount है कहेगा इस formula को लगाऊ इससे amount निकल आएगा amount में से principle minus वर तो आपका interest आजाएगा लेकिन sir ये तो गांदी जी के time में हम लोग ऐसे question को solve करते थे अब तो हमने smart हो चुके हैं हम तो आपको पता है कि mobile number याद नहीं होता formula कहाँ से याद होगा yes or not तो sir देखिए हम question को बिना formula के और think without ink बनाएगे question को तो कैसे बनाएगे एक बार देखिए पहले sir मैं ये video एक दम बिल्कुल मैं देखिए कुछ मेरे जो बच्चे mains के student है वो लोग थोड़ा बोर भी होते होंगे कहते होंगे sir इतने छोटे-छोटे question आप पर आते हैं लेकिन sir देखिए मेरे पास तो सभी students परते होंगे कोई basic भी होगा कोई advance भी होगा तो सभी का सबका साथ सबका विकास sir question कहता है माल लो 6,000 रुपे है sir rate कितना है 10% per annum है time कितना है sir 2 years है और कहता है compound interest आपको निकालना है कहता find the compound interest for 2 years at a rate of 10% per annum on rupees 6000 बाते के लिए है आगे sir देखिए तो हम क्या करेंगे question को इदा देखिए एक बार sir 10% है आप लोग percentage पढ़ चुके है नहीं पढ़ा हो तो percentage की पहली वीडियो देख लेना कि 10% की fraction value क्या होगी तो bowling 1 by 10 कितने होगी 1 by 10 sir ये rate है rate का मतलब interest है तो sir 10 रुपे पे एक रुपे का ब्याज कितना हो गया 11 तो sir 10 रुपे एक साल में कितने हो जाएंगे 11 कितने हो जाएंगे sir 11 समय आपका कितना है बड़ा खराब है कितना साल है 2 साल है sir 2 साल है तो square कर दो 3 साल है तो Q कर दो 4 साल है power 4 लगा दो 5 साल है तो power 5 लगा दी बाते के लिए रहें अब sir देखो 10 का square 100 आ गया 11 का square कितना आ गया 121 आ गया इसका मतलब ये principle है और ये क्या है amount है yes or not ये principle है और ये amount है तो sir ये क्या हो जाएगा interest अब एक ही question में सारे question को निचोड़ देख लिजिए ये principle ये amount और ये क्या interest इसका मतलब आपको principle देदेगा तो interest पुछ लेगा amount पुछ लेगा amount देदेगा मतलब 100 बात की एक बात इन तीन चीदों में से कोई भी एक चीज़ देदेगा बाकि आपसे कुछ भी निकलवा लेगा yes or not बाते के लिए हैं लेकिन सर हमको क्या दिया है कहता है principle दिया है कितना 6,000 रुपीज principle यहां कितना है तो बच्चे 100 बराबर 6,000 तो सर 1 बराबर 60 1 बराबर 60 तो 21 into 60 यह कितना आ गया 2060 रुपे हमारा interest आया या नहीं आया any problem no problem principle निकल आएगा amount भी निकाल देंगे याद रहेगा न सर इसकी हमने fraction बैनू लिया एक बटा 10 10 रुपे पे एक का ब्यास कितना 11 समय 2 साल है तो square करो 3 साल है तो क्यों कर दो 10 का square 100 11 का square 120 100 बराबर 6,000 1 बराबर 60 21 into 60 कितना 12060 आपको बाते के लियर होंगी आगे चलते हैं next class की तरब सर कॉशन है कोई धन 12.5 प्रितिशत बारशिक ब्यास की दर से 2 वर्ष में 16,200 रुपे हो जाता है धन क्या होगा कहेगा a sum will be 16,200 रुपीज at the rate of 12.5% of compound interest for 2 years find the principle any problem no problem सर देखेंगे कि हमको principal आपसे पूछ रहा है rate दे दिया 12.5% समय आपको 2 साल भी पूछ सकता है 3 साल भी पूछ सकता है और आपको दे दिया कहता है इतना रुपीज हो जाता है that is amount कितना सर 16,200 रुपे any problem no problem आप देखेंगे सर 12% बोले तो कितना एक बटा 8 8 रुपे पे एक रुपे का ब्याज तो कितना हो गया तो बताएंगे 9 हो गया कितना हो गया no time आपका बड़ा खराब है कितना है 2 साल है कितना है 2 साल है 2 साल है तो इधर square तो इधर भी square 8 का square इस और लो यह प्रिंसीपल और यह अमाउंट इंट्रेश निकालने की ज़रूत नहीं क्यों अपसे निकलवाया नहीं है आपको अमाउंट दे रखा है कितना तो बोलेंगे 16,200 तो एक बराबर 200 एक बराबर 200 तो बचे 64 इंटू 200 कितना आ जाएगा 12,800 आपको अंसर आ इनी प्रबलम बोलो नो प्रबलम मैंने क्या बोला एक बटा आठ आठ रुपे नहों हो जाएगा आठ का स्कॉयर 64 नों का स्कॉयर 81 एक बराबर 16,200 तो एक बराबर 200 चौशच बराबर 12,800 इनी प्रबलम कोई दिकत कहीं भी कोई दिकत आए तो बताईए सर देखो कभी प्रिंसीपल दे देगा कभी अमांट दे देगा कुछ भी आपसे पूछ लेगा आपको कोई दिकती नहीं होना चाहिए यस और नॉट चलते आगे तलते हैं सर इसी टैप का एक और कुशन है कहता किस धन का 16 सही 2 बटा 3 प्रतिशत बारशिक कंपांड इंट्रेस की दर से 3 स अलका कंपांड इंट्रेस 1270 रुपए है धन क्या होगा बाते के लिए रहे ना सर देखिए ये हमको दिया है प्रिंसीपल निकालना है दर आएगा 16 सही 2 बटा 3 परसेंट और समय आएगा कितना साल 3 साल और कहाएगा कंपांड इंट्रेस इस बार आपको दिया है एक कोशन म आपको अबाउंट दे दिया था एकमें प्रिंसीपल दे दिया एकमें कंपांड इंट्रेस दे दिया अप्रब्लम नो प्रब्लम सर आप देखेंगे क्या बही काम 16 सही 2 बटा 3 की फ्रेक्शन मेलू क्या होती है बोलेंगे 1 बटा 6 और आपको जानते होंगे नहीं देखा हो 3 साल का है तो यहां भी क्यूप और यहां भी क्यूप तो 6 का क्यूप 216 साथ का क्यूप कितना 343 सर 216 रुपए प्रिंसीपल, 343 रुपए अमाउंट तो सर हमारा इंट्रेस्ट कितना आ जाएगा तो 343 में से 216 माइनस करो कितना आ जाएगा 127 Any problem? सर हमारा इंट्रेस्ट 127 नहीं है कितना है? तर बोलेंगे 1270 है तो बोलेंगे 1 बराबर कितना 10 एक बराबर 10 तो 216 इंट्रेस्ट कितना आ जाएगा 1260 तो प्रिंसीपल पूछ ले 1260 अगर आपसे अमाउंट पूछ ले तो ये कितना आ जाएगा 3430 Any problem? ये तो इसकी basic question थे अब सर हम क्या करेंगे? प्रिंसीपल और रेट दे देगा और आपसे प्रिंसीपल और आपसे अमाउंट दे देगा अब आपसे रेट आप इंट्रेस्ट निकल बालेगा Yes or not? बाते के लिए रहे आई ये सरे एक और टाइप ही तरब सर देखिए question मैं आपको इसी question को reverse करके बताना चाहरा हूँ मैं आपको चीदों को सर जैसे आपसे बोला कि 16 सही 2 बटा 3% ब्याज है 16 whole number 2 upon 3% इंट्रेस्ट है तो आपने देखा इसकी fraction value 1 by 6 होती है तो 6 बन इंट्रेस्ट कितना हो गया? 7 टाइम आपका 3 साल है आपने क्यूब कर दिया ये principle आगया ये amount आगया आप सर जो type आएंगे उसमें principle और amount दे रखा होगा और rate of interest आपसे निकल वा लेगा कोशन कह देगा कि 216 रुपए 3 साल में 343 रुपए हो जाते है find the rate of interest चक्रुदी ब्यास की दर क्या होगी? तो आप लोग क्या करेंगे सर? देखो इसको हमने cube किया तो हमारा क्या है? principle और amount आया अगर सर इसी का अगर हम cube root कर देंगे तो क्या आएगा? principle और amount एक साल का आएगा या नहीं आएगा? yes or no? पर एक साल का था तीन साल का निकाला cube कर दिया? अब तीन साल का दिया है एक साब का निकालेंगे तो हम क्या करेंगे क्यूब रूट ये किसका क्यूब है छे का ये किसका क्यूब है साथ का तो सर कितना बड़ा एक किस पे छे पे तो सौ पे कितना और एक बटा छे की fraction value कितने होती है percentage value सोरा से ही दो बटा तीन आईए मैं आपको सरी क्यूशन है दो सो पचीस रुपए चक्रविदी ब्यास की किस दर्स से दो बर्ष में दो सो चपन हो जाते है एक दब बेसिक क्यूशन छोटा सा क्यूशन है सरी चाते है एड़ वर्ट रेट परसेंट 225 बिल भी 256 इन टू यर्स बाते के लिए रहें सर क्या करेंगे सर देखो 225 रुपए हमने आवारे पास थे और ये कितने हो गए 256 सर कैसाल में ये प्रिंसिपल है ये अमाउंट है कैसाल में दो साल में और आपको अभी भी मैंने सिखाया दो साल बोले तो स्कॉयर रूट तीन साल बोले तो क्यूब रूट चार साल देदे चार पावर आफ रूट यह सर नो तो क्या कर देंगे अंडर रूट और ये भी अंदर रूट ये किसका अंडर रूट है पंदरा का ये किसका स्कॉयर रूट है तो बोलेंगे 16 का पंदरा रुपिया एक साल में सोला हो गया कितना ब्याज मिला एक किस पे पंदरा पे तो बोलेंगे सो पे कितना पांस से काटा तीन और पहले तो एक बटा पंदरा की एक बटा पंदरा की आपको fraction value आपने percentage पढ़ा होगा तो आपको पता होगा six whole number two upon three percent rate of interest आजाएगा बाते प्रब्लम नो प्रब्लम सर देखिए time 2 साल हो तो square root time 3 साल हो तो cube root any problem बन मोर question चोटा तो question इसी टाइप में चोटा तो question आउ ले लेता हूँ बहुछ कांप्टींटर है अप लोग सरस्टे की कम्मेटर है तो 50 अचा सकते square तो नौर्मली आपको यादी होंगे नहीं आद होंगे फिर उसे नकाले किसका square एसपटास स्कौयर के आजपास में है टो सर देखेंगे टेई सो चार पचीस ओं के आसफास में है 25 पतर छोटा है इसका स्क्वाइर भी 15 के आसपास पे होगा तो हम देखा 49 का स्क्वाइर 9 निवाइक 181 एक आएगा नहीं है 49 स्क्वाइर 864 इसका मतलब यह स्क्वाइर हो नहीं हो किसका होगा 41 का तो 49 रुपे 50 होगे कितना बड़ा 2 किस पे 49 पे 200 पे कितना तो 2 से काटेंगे 24 आगया 4 से काटा 6 4 से काटा कितना आगया 25 आगया तो 25 बटा 6 4 से ही 1 बटा 6 परशन डेट आए नहीं आया Any problem? No problem लेकिन सर देखिए इसी कोशन को हम और आसानी तो कोशन को बनाएंगे पैसे बनाएंगे एक बड़ देख लिए इसी कोशन को देखो सर 234 रुपे 2 साल में हमारे कितने हो रहे हैं? 25 रुपे कितने हो रहे हैं? 25 रुपे तो हमने क्या करा कि इसको थोड़ा सा छुड़ा कर लेगी है कट रहा है तो काट लेगी है हमने देखा यह 4 से कटता है तो सर कितना हो गया? 625 4 से कटता है तो सर यह कितना हो गया? 576 अब तो हमें स्क्वाइर हो गई सर 2 साल का है तो क्या कर देंगे? स्क्वाइर रूट यह 24 का स्क्वाइर है तो यह किसका स्क्वाइर है? 25 का बड़ा एक किस पे 24 पे तो सर 100 पे कितना 4 से कटा 6 बार और 4 से कटा 25 बार 25 अपान 6 4 होल नंबर 1 अपान 6 परशन आपका आंसर आजाएगा अनी प्रब्लम लो प्रब्लम एक और तर फिर्म कुश्शन देखेंगे बन 02400 रूपए C.I. की दर से 3 साल में इतने हो जाते हैं रेट अप इंटरेस्ट क्या होगा चक्लबुदी वियासि किस दर से कैता रेट अप इंटरेस्ट किया होगा तो आपने देखा बन 02400 इतने रुपए 3 साल में हो जाते हैं 14或者 500 बाते के लिए रहें सर इनका क्यूब रोड निकालना हमारे लिए आसान काम नहीं है तो इनको छोटा कर लिए इनको काट लिए 2-0 से 2-0 क्या हो गए कैंसल सर 2 से कट रहा है 5-2 2 से कट रहा है 7-2 9 अब बताएंगे सर समय कितना साल है तो बोलेंगे 3 साल है सर 2 साल है तो इसक्वाइर रूट 3 साल है तो हम क्या कर देंगे क्यूब रूट क्या करेंगे सर क्यूब रूट ये किसका क्यूब है तो बोलेंगे 8 का ये किसका क्यूब है तो बोलेंगे 9 का यस और नो सर कोशन है चक्रवर्दी ब्यास की किस दर से कोई धन दो बर्षों में खुद का दो सही एक बटा चार गुना हो जाता है At what rate of compound interest a sum will be 2, 1 upon 4 times in 2 years बाते के लिए हैं तो सर देखिए सर देखिए आप principle को कुछ भी मान सकते हैं एक रुपिया, सो रुपे, हजार रुपे, लाक रुपे, करोन रुपे मैं तो कहता हूँ सबसे आसान है मान लो मेरे पास एक रुपिया था कितना था? एक रुपिया कितना था सर? एक रुपिया सर देखो दो सही एक बटा दो गुना बोले तो 9 by 4 सर एक रुपिया था तो दो साल में नाइन अपन फूर आ गया अई प्राब्लम सर आपने मुझसे परसंटेज पड़ा होगा मैंने बताया था परसंटेज में फ्रेक्शन नहीं चलेगा पॉइंट्स नहीं चलेंगे क्या करेंगे फूर से मल्टिप्लाई फूर बंजा फूर नाइन बंजा नाइन तो आपको पता चल गया कि दो साल में को चार रुपे कितने हो जाएंगे नौ रुपे चार रुपे कितने हो जाएंगे नौ रुपे दो साल में तो हम क्या कर देंगे square root करतेंगे, तो 4 का square root 2, 9 का square root कितना, 3, 2 रुपए कितना हो गया, 3 हो गया, सर कितना बड़ा, 1, किस पे, 2 पे, तो बहिया 100 पे कितना, तो बोलेंगे कितना percent आ गया, 50%, any problem, no problem, दुबार देखो सर, 2 सही, 1 बटा 4, 9 बटा 4, 1 रुपिया 9 by 4 हो गया, 4 से multiply, 4 is to 9, time 2 years है, तो square root 3 years होता तो cube root, तो 4 का square root 2, 9 का square root 3, 2, 3 हुआ, बन बड़ा किस पे, 2 पे, और 100 पे कितना 50% अंसर आ गया, एक और question, सथी question है, कोई धन, CI की दर से, 3 साल में खुदका 1.728 गुना हो जाता है, बाते के लिए रहा न सर, आईए सर देखते हैं एक बार, सर माल लो, मैंने 1 रुपिया लगाया, कितना लगाया, एक रुपिया, और 3 साल में हो गया 1.728 गुना, अई प्राब्लम, नहीं, सर आपने ratio पढ़ा है, आप जानते होंगे, कि ratio में points और fraction, not allowed, सर, एक और एक दो और एक तीन, तीन के बाद point हटाएंगे, तो यहाँ पे 30 बढ़ा देंगे, yes और not, बाते के लिए हैं, सर, time period कितना है, बोलेंगे 3 साल है, तो हम क्या कर देंगे, cube root, और इसका भी क्या कर देंगे, cube root, any problem, यह किसका cube है, 10 का, और यह किसका cube है, 12 का, कितना बड़ा, दो बड़ा, किस पे, 10 पे, तो बच्चे 100 पे कितना, तो इसी को दुनिया 20 परशन के नाम से जानती है, any problem, no problem, सर, इसका एक तरीका और भी देख लीजिए, सर, मालो, एक रुपिया था, तो यह कितना हो गया, एक रुपिया था, तो यह कितना हो गया, 1.728, आप तो इसकी अट से कट रहा है, 82 जा, 8 बन जा, 8 जा, 8 से कट रहा है, 125 जा, any problem, नई, समय कितना है आपका, बड़ा खराब है, 3 साल है, क्या करेंगे, क्यूब रूट, क्या करेंगे, क्यूब रूट, यह 5 का क्यूब है, 6 का क्यूब है, कितना बड़ा, 1, किस पे, 5 पे, तो 100 पे कितना तो बोलेंगे 20% आपको आंसर आ गया बाते किलियर हैं दोस्तों कैसा रगा आपको इस पार्ट का बेसिक पार्ट था आगे मैं बहुत अपडेट बड़े-बड़े कोशनों की बाते करूँगा आपसे में अभी इस पार्ट में आप मुझे कॉमेंट सेश्ट कि पार्ट मेंचा आपको आपको ओहर रहाना आप एस नह स्काँ